क्यों बोलते हैं कि CA निकालना बड़ी कठिन है? इसका जवाब है CA फाइनल्स। CA फाइनल्स का सिलेबस इतना वास्ट है कि वो नेवर एंडिंग है। मैंने अपने फ्रेंड्स, पेरेंट्स, फैमिली मेंबर्स को सबको खुशी से बताया कि ट्वेल्थ के बाद मैं CA करूँगा। लोगों ने सुना और मुझ पर हंसा, कहा तुम जानते हो CA क्या है? CA इंडिया का one of the toughest exam है और तुम कौन हो? तुम तो एक स्कूल फेलियर हो। लोगों के बाल सफ़ेद हो जाते हैं पर CA नहीं निकल पाता। पाँच साल, दस साल, बीस साल निकल जाता पर CA नहीं निकल पाता। तुम कैसे निकाल पाओगे? तुम बावली पूछ हो। हम सब बैटल ऑफ कलिंगा और किंग अशोका की स्टोरी तो जानते ही होंगे। किस तरह बैटल ऑफ कलिंगा ने किंग अशोका की लाइफ को कम्प्लीटली चेंज कर दिया। उसी तरह मेरी लाइफ में भी एक ऐसा इंसिडेंट था जिसने मेरी लाइफ को कम्प्लीटली चेंज कर दिया। खमा घनी, मेरा नाम Manish Agarwal है। मैं Jamshedpur झारखंड का रहने वाला हूँ। पेशे से मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ। जब लोगों को पता चलता है कि मैंने CA फाइनल्स में ऑल इंडिया रैंक 40 हासिल की, वो एग्ज़ाम जिसे इंडिया का one of the toughest exam माना गया है, तब लोगों का मेरे तरफ एक ही सोच रहता था कि शायद Manish बचपन से ही पढ़ने में बहुत तेज रहा होगा, शायद Manish बचपन से ही क्लास में टॉप आता रहा होगा, शायद Manish के माता-पिता बचपन से अमीर होंगे ताकि उसे बचपन से ही सारे ऐशो आराम मिले होंगे। लेकिन ऐसा नहीं था। जब मैं क्लास वन में था तो मेरे माता-पिता ने ये डिसाइड किया कि हमारा फ्यूचर अच्छा हो, हमारा करियर अच्छा हो, इसलिए हमारा क्लू स्कूलिंग एक इंग्लिश मीडियम में करना चाहिए। मुझे आज भी याद है वह दिन जब मम्मी हमारा एडमिशन एक English medium school में करा के घर वापस आई। पड़ोस की आंटी आई, मम्मी पे हंसने लगी, कहने लगी, तुझे पता है एक English medium school की फ़ीस कितनी होती है? तुम्हारा आमदनी उतना है नहीं कि तुम्हारे बच्चे का स्कूलिंग एक इंग्लिश मीडियम में करा पाओ। देखना दो महीने, तीन महीने, पाँच महीने तक तो तुम अपने बच्चे को फीस दे पाओगी, बट आफ्टर सिक्स मंथ्स तुम्हारे बच्चे का एडमिशन वापस हिंदी मीडियम में करा दोगी। मम्मी ने सब कुछ शांति से सुना। अंत में उसने बस एक ही चीज़ कहा, हारे का सहारा श्याम बाबा हमारा। मैं चाहती हूँ हमारे बच्चे का एडमिशन, हमारे बच्चे का पढ़ाई, करियर एक अच्छी स्कूलिंग से हो। इसके लिए मुझे जो भी करना पड़े मैं वह सब करूँगी। धीरे धीरे करके हमारे मैं English medium school में जाने लगा। कुछ टाइम तक स्कूल की फ़ीस को लेके कोई इश्यूज़ हुए नहीं, but after some point of time पापा की कमाई लिमिटेड थी तो स्कूल की फ़ीस शायद देना मुश्किल हो रहा था। उस समय मम्मी ने डिसाइड किया कि वो भी कमाना स्टार्ट करेंगी। मम्मी ज़्यादा पढ़ी लिखी थी नहीं, तो शायद उनके लिए ऑफिस जाना, डेस्क जॉब करना पॉसिबल नहीं था। मम्मी ने डिसाइड किया कि वो एक सीमेंट का बिजनेस स्टार्ट करेगी। मम्मी ने चार से पाँच हज़ार रुपये में एक सीमेंट की शॉप खोली एक रेसिडेंशियल कॉलोनी में। सिंस हमारा सीमेंट का शॉप एक रेसिडेंशियल कॉलोनी में था, सेल्स लिमिटेड थी, प्रॉफिट लिमिटेड था, कॉस्ट को लिमिटेड करना था, इसलिए मम्मी ने डिसाइड किया कि वो कोई लेबर को रखेंगी नहीं और जो भी लोडिंग का काम होगा वो खुद करेगी, ताकि जो भी पैसे हमें लेबर्स को देने पड़े वो पैसे बच जाए।
मम्मी ने सीमेंट का बिजनेस स्टार्ट किया। जो भी कस्टमर सीमेंट लेने आते, मम्मी खुद सीमेंट उठा के उन्हें सीमेंट देती थी। बता दूं, एक सीमेंट की बोरी का वेट 50 किलो होता है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते होंगे एक महिला के लिए 50 किलो का वज़न उठाना कितना कठिन रहा होगा। कभी-कभी तो मम्मी ने एक बार में 20 बोरी सीमेंट उठाई कड़ी धूप में। जब लोगों को पता चलता था कि मम्मी एक मारवाड़ी महिला होके सीमेंट का बोरा उठाती थी, तो लोग हमें कठोर शब्द इस्तेमाल करते थे, हम पे हंसते थे, हम पे निंदा उठा हमारी निंदा करते थे। पर मम्मी ने कभी इस बात पर कभी नज़र नहीं दिया। मम्मी का एक ही कहना था कि at the end of the day उन्हें ही अपना घर चलाना था। लोग क्या कहते हैं उन्हें उसे मतलब नहीं, क्योंकि लोग तो कहेंगे, उनका काम ही है कहना। मेरा स्कूलिंग इंग्लिश मीडियम से हो रहा था। मैं पढ़ाई में शायद उतना तेज नहीं था। स्कूल में तीन टाइप के लोग होते थे, टॉपर्स, एवरेज स्टूडेंट्स और बेंच बैंकर्स। मैं शायद एक बैक बेंचर था। जितने भी पढ़ने की कोशिश करता पर मुझसे पढ़ाई नहीं होती थी। हर साल मैं वार्निंग के साथ पास होता था, पर कहते हैं ना, हर एक चीज़ का एक अंत होता है, तो शायद मेरे वार्निंग के साथ पास होने का भी अंत था। क्लास थ्री में मैंने फेल किया। मुझे आज भी याद है वह दिन, मम्मी हमारा रिपोर्ट कार्ड लेने स्कूल गई। मेरी स्कूल प्रिंसिपल ने रिपोर्ट कार्ड मम्मी को दिया और कहा कि आपका बेटा क्लास थ्री में फेल किया है और उसे सेम साल रिपीट करनी होगी। मम्मी ने तो कुछ कहा नहीं, पर उनके आंखों में आंसू थे। हम घर गए। घर में मम्मी, पापा, दीपू चाचा, रुपेश मामा, वो लोग जिससे मैं शायद बहुत क्लोज था, सब कोई मुझसे उदास थे। उस दिन मैंने उनके आंखों में दो चीज़ नोटिस की। पहला आंसू, दूसरा होपलेसनेस। होपलेसनेस कि शायद Manish से कुछ भी उम्मीद करना बेवकूफ़ी है। होपलेसनेस कि शायद Manish अपनी लाइफ में कुछ कर पाएगा, बेवकूफ़ी है। होपलेसनेस कि शायद Manish हमारा वक्त बदल देगा, शायद बेवकूफ़ी है। ये सब चीज़ों ने उस दिन मुझे झंझोड़ दिया। मैंने डिसाइड किया कि अब मैं उन लोगों के लिए एक रे ऑफ होप बनूंगा, एक होप कि शायद Manish भी अपने लाइफ में कुछ कर सके। उसी दिन मैंने डिसाइड किया कि मैं अपनी लाइफ में, अपने करियर में ज़्यादा फोकस करूंगा। धीरे धीरे करके मैंने अपनी पढ़ाई पे फोकस किया। जो बच्चा क्लास में लास्ट आता था, अब वो सेकेंड लास्ट आने लगा, सेकेंड से फिफ्थ लास्ट आने लगा, फिफ्थ से टेंथ लास्ट आने लगा। एक पॉइंट ऑफ टाइम में मैं एवरेज स्टूडेंट बन गया। जो लड़का एक बैक बेंचर था, अब वो एक एवरेज स्टूडेंट बन गया। अब आता है मेरे लाइफ का वो फेज़ जहाँ CA मुझसे इंट्रोड्यूस हुआ। मैं क्लास एट में था, बैक बेंचर से एवरेज स्टूडेंट बन गया था। मुझे आज भी याद है वह दिन जब मेरे ट्यूशन सर ने मुझे पढ़ाते वक्त अचानक से कहा, यार Manish, तुम्हारी मैथमेटिक्स तो बहुत अच्छी है, तुम स्कूल के बाद CA क्यों नहीं करते हो? तुम देखना, तुम CA में सिर्फ पास नहीं होंगे, तुम बहुत अच्छे मार्क्स से पास होगे।
उस दिन मुझे बहुत खुशी हुई क्योंकि वो शायद पहला मौका था मेरी लाइफ का जब किसी ने मुझसे कहा कि तुम किसी चीज़ में अच्छे हो। नहीं तो हर टाइम मुझे यही ताने सुनने मिलता कि Manish तुम तो एक फेलियर हो, तुमने तो स्कूल में फेल किया, तुम तो लाइफ में कुछ नहीं कर पाओगे। उस दिन मैंने रिसर्च किया कि CA क्या होता है, CA करना क्यों है, CA करते क्यों है, CA में क्या-क्या पढ़ाई होती है, मोस्ट इम्पॉर्टेंटली CA में खर्च कितना है। मैंने देखा, मैंने जाना कि CA एक बहुत रिस्पेक्टेड कोर्स है, वो कोर्स जो बहुत कम लोग करते हैं। सिंस बहुत कम लोग CA में एनरोल होते हैं तो CA में अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं। CA को करने में हार्डली 1 से 2 लाख रुपया लगती है, जो शायद मेरे फाइनेंशियल कंडीशन को सपोर्ट करती। ये डिसीजन लेने के बाद मैंने अपने फ्रेंड्स, पेरेंट्स, फैमिली मेम्बर्स को सबको खुशी से बताया कि ट्वेल्थ के बाद मैं CA करूँगा। लोगों ने सुना और मुझ पर हंसा, कहा तुम जानते हो CA क्या है? CA इंडिया का one of the toughest exam है और तुम कौन हो? तुम तो एक स्कूल फेलियर हो। लोग स्कूल टॉपर भी कभी-कभी CA नहीं निकाल पाते, तुम कैसे निकालोगे? लोगों के बाल सफ़ेद हो जाते हैं पर CA नहीं निकल पाता। 5 साल, 10 साल, 20 साल निकल जाता पर CA नहीं निकल पाता, तुम कैसे निकाल पाओगे? तुम बावली पूछ हो जो तुम ये सोच रहे हो कि तुम CA निकाल लोगे। इससे अच्छा है तुम कोई इजी कोर्स कर लो ताकि तुम्हारा और तुम्हारे माता-पिता का समय और पैसा बर्बाद ना हो। ये सब सुनने के बाद मैंने डिसाइड किया शायद CA मुझसे होगा ही नहीं। बट उस समय मेरी मम्मी ने मेरा रे ऑफ होप बना। उन्हें मुझसे बस एक ही चीज़ कहा, Manish रिजल्ट्स हमारे हाथ में नहीं है, पर जो हमारे हाथ में है वो है मेहनत। तुम अगर मेहनत कर सकते हो, CA की पढ़ाई कर सकते हो, तुम आगे बढ़ो, पीछे मत देखो कि तुम एक फेलियर थे, आगे बढ़ते जाओ और देखना तुम जरूर सफल होगे। मम्मी ने उस दिन मुझे एक मंत्र दिया। वह मंत्र था, अगर तुम्हें आराम चाहिए तो शिक्षा छोड़ दो, अगर तुम्हें शिक्षा चाहिए तो आराम छोड़ दो। इस मंत्र के साथ मैंने फाइनली डिसाइड किया कि स्कूल के बाद मैं CA करूंगा। मई 2014 में मैंने ट्वेल्थ पास की। जून 2014 में मैंने CA फाउंडेशन पास की फर्स्ट अटेम्प्ट में विदाउट एनी कोचिंग। मई 15 में मैंने CA इंटर क्लियर की फर्स्ट अटेम्प्ट में विदाउट एनी कोचिंग। बता दूं, CA में 3 लेवल्स होती है, CA inter, CA foundation, CA finals. आप कभी जानते हो कि CA को इंडिया का टफेस्ट एग्जाम क्यों कहा गया है? क्यों बोलते हैं कि CA निकालना बड़ी कठिन है? इसका जवाब है CA फाइनल्स। CA फाइनल्स का सिलेबस इतना वास्ट है कि वो नेवर एंडिंग है। आप पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे पर कभी ख़त्म नहीं होगा। वो एक समुंदर के प्रति है, जितना भी पानी डालो ख़त्म नहीं होगा।
CA फाइनल्स में आठ सब्जेक्ट्स होती हैं। आप एक सब्जेक्ट खत्म करके दूसरा स्टार्ट करो तो आप भूल जाओगे फर्स्ट में क्या पढ़ा था। दूसरा सब्जेक्ट खत्म करके थर्ड सब्जेक्ट स्टार्ट करो तो आप भूल जाओगे कि सेकंड में क्या पढ़ा था। थर्ड सब्जेक्ट खत्म करके फोर्थ सब्जेक्ट स्टार्ट करो तो आप भूल जाओगे फर्स्ट सब्जेक्ट का नाम ही क्या था। Apart from the huge syllabus हमें CA आर्टिकलशिप भी करनी होती है तीन साल की। CA आर्टिकलशिप में हमें एक CA के अंडर तीन साल काम करनी होती है। मंडे टू सैटरडे का जॉब होता है, आठ से दस घंटे हमें ऑफिस में काम करनी होती है। ऑफिस में काम करते करते हमें अपनी फाइनल्स की भी प्रिपरेशन करनी होती है। So articleship plus CA finals का ह्यूज सिलेबस CA को इंडिया का one of the toughest course बनाता है। मैंने अपनी आर्टिकलशिप अक्टूबर 2015 में स्टार्ट की और उसी समय मैंने अपनी फाइनल्स की भी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी। मैं सुबह घर से छः बजे निकलता था, क्लास जाता था कोचिंग करने, कोचिंग से निकलता था दस बजे, वहाँ से डायरेक्ट ऑफिस गया, ऑफिस से घर आते आते मुझे नौ बज जाती थी रात का। घर आके मैं मेंटली और फिजिकली इतना थक जाता था कि सोचता था कि अब तो सो जाता हूँ या फिर आराम से टीवी देखता हूँ या फिर मस्त होके गेम खेलता हूँ। बट वो शोर, शोर कि मैं एक फेलियर हूँ, शोर कि शायद लोगों का कमेंट कि मैं शायद CA नहीं निकाल पाऊँ, वो मुझे कभी चैन से सोने नहीं दिया। इसीलिए मैं इवन दो मैं मेंटली और फिजिकली बड़ा थका रहता था, मैं हमेशा कोशिश करता था कि घर आके कम से कम तीन चार घंटे पढ़ सकूं। मेरे शेड्यूल वही बन गया था। छः बजे घर से निकलता, घर आते आते नौ बज जाता, घर आके मैं तीन से चार घंटे पढ़ता। मेरा CA फाइनल्स मई 2018 में था। जनवरी 2018 में मुझे अपनी ऑफिस से छुट्टी मिल गई थी ताकि मैं फुल टाइम CA फाइनल्स का प्रिपरेशन कर सकूं। मुझे याद है कि मैं सुबह छः बजे पढ़ने बैठता और रात के ग्यारह बजे तक पढ़ता था। स्टार्टिंग में तो सब अच्छे जा रहे थे, पढ़ने में मज़ा आ रहा था, बट एक पॉइंट ऑफ टाइम ऐसा आया कि मैं फ्रस्ट्रेट हो गया, इरिटेट हो गया। क्यों? क्योंकि CA फाइनल का सिलेबस मैं कल जो पढ़ता आज भूल जाता, आज जो पढ़ता कल भूल जाता। मैं इतना फ्रस्ट्रेट हो गया था कि मैंने किताब उठा के फेंक दी और सोच लिया कि CA तो मेरी बस की है नहीं, और चल गया सोने। बट वो शोर, वो शोर, लोगों की हंसी, लोगों की कटाक्ष शब्द, लोगों की कमेंट कि मैं एक फेलियर हूँ और एक फेलियर कभी CA निकाल नहीं पाएगा, मुझे सोने नहीं दिया। मैंने देखा, मैंने रियलाइज़ किया कि मैं एकदम एंड तक आके यहाँ से पीछे नहीं जा सकता। मैंने मन हल्का किया, किताब उठाया, किताब को प्रणाम किया और पढ़ने बैठ गया। जो मैं चौदह घंटे पढ़ता था, मैंने धीरे धीरे उसे पंद्रह घंटा किया, पंद्रह से सोलह घंटा किया, सोलह से सत्रह घंटा किया और एक पॉइंट ऑफ टाइम तो ऐसा आया कि मैं दिन के अठारह घंटे भी पढ़ने लग गया। फिर आया मई अठारह, मेरे CA फाइनल्स के एग्जाम्स। एक एक करके मेरे सब पेपर्स अच्छे जा रहे थे।
मेरा लास्ट पेपर था इनडायरेक्ट टैक्सेशन, वो भी अच्छा गया। मुझे आज भी याद है जब वो पेपर ख़त्म हुआ, एग्जामिनर्स आए, आंसर शीट्स कलेक्ट किए, सब स्टूडेंट्स एग्जाम हॉल से चल गए। बट मैं मैं वही एग्ज़ाम हॉल में, उसी डेस्क में जहाँ मैंने अपने आठों एग्ज़ाम्स दिए, मैं वही बैठा रहा। बैठ के भगवान को एक ही प्रार्थना किया कि हे भगवान, अगर मैंने अपनी CA फाइनल्स की परीक्षा में अच्छे से पढ़ाई की है, ईमानदारी से पढ़ाई की है, ऑनेस्टली पढ़ाई की है, तो आप कृपा करके मुझे उसका फल देना। मैं वही आधे घंटे बैठा रहा और फिर निकल गया। फिर आया 20 जुलाई 2018, वह दिन जो मेरे लाइफ को कम्प्लीटली चेंज कर दिया, द रिजल्ट डे। उस दिन मैं ऑफिस में था, काम कर रहा था। काम पे तो फोकस था नहीं क्योंकि रिजल्ट्स था, बट मैं ट्राई कर रहा था कि काम पे फोकस करूं। घड़ी में डेढ़ बजे रिजल्ट्स आए। विथ अ शेकिंग हैंड्स मैंने रिजल्ट चेक किया। मैंने देखा मैंने CA क्लियर कर दिया और मैंने ऑल इंडिया रैंक 40 हासिल की। मुझे उम्मीद तो था कि मैं CA क्लियर कर लूँगा फर्स्ट attempt में, बट ऑल इंडिया 40 की मुझे एकदम उम्मीद नहीं थी। वह दिन मेरी फैमिली के लिए खुशी का ठिकाना नहीं था। अगला दिन न्यूज़पेपर में मेरा इंटरव्यू छपा। पूरा Jamshedpur को ये पता चल गया था कि मनोज और काजू के लड़के ने पूरी इंडिया में ऑल इंडिया 40 रैंक हासिल की। रख हौसला वो मंजिल भी आएगा, प्यासे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। ये वक्त, ये लाइन तो मैंने बहुत सुनी थी, पर मुझे उस दिन इसका महसूस हुआ कि इसका मतलब क्या है। फेलियर कभी-कभी बहुत अच्छी होती है, ये आपको इतना डरा देती है कि शायद आप डरना बंद कर देते हैं। ये एक शोर की तरह आपके पीछे पड़ी रहती है और तब तक पड़ी रहती है कि जब तक आप उनसे मेहनत करके वह टैग अपने माथे से हटा नहीं देते। स्कूल का फेलियर और मम्मी का सेक्रीफाइस, मेहनत, सीमेंट की बोरी उठाना, ये दो चीज़ मुझे उस लायक बना दिया जो मैं कभी सोच भी नहीं सकता था। आज मैं गर्व के साथ कह सकता हूँ कि मैं एक चार्टेड अकाउंटेंट हूँ, मेरी सिस्टर एक डॉक्टर है और Jamshedpur में हमें सीमेंट वाली के बच्चे के नाम से जाना जाता है। आज मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ तो मैं सोचता हूँ उन लोगों के बारे में जो लोग मुझ पे हंसते थे, कहते थे कि Manish तुम तो एक फेलियर हो, तुम तो CA निकाल नहीं सकते, तुम तो 20 साल, 30 साल, 40 साल में भी CA निकाल नहीं पाओगे, तुम्हारा बाल सफ़ेद हो जाएगा पर तुम निकाल नहीं पाओगे। पर मैं आज बता दूं, मैंने 23 साल की उम्र में मैंने अपनी CA की एग्जाम्स क्लियर की। अंत में मैं बस एक ही बात कहना चाहता हूँ, जो लोग ये सोचते हैं कि सफल होने के लिए पैसे चाहिए, सोर्सेज चाहिए, रेफरेंस चाहिए या बड़ा नाम चाहिए, शायद ऐसा नहीं है।
सफल होने के लिए आपको कड़ी मेहनत करना है और आगे बढ़ते रहना है, पीछे नहीं देखना है। गिरना है पर उठना भी है, गिरना है फिर उठना है, गिरने से डरना नहीं है और उठते जाना है और हमेशा उठना है, क्योंकि रविंद्रनाथ टैगोर जी ने भी कभी कहा है तो भी एकला चलो रे। अंत में मैं josh Talks वालों का धन्यवाद कहना चाहता हूँ, क्योंकि उन्हें मुझे एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया कि मैं आके अपना स्टोरी सबको सुना पाऊँ। धन्यवाद।
क्योंकि आप josh Talks देख रहे हैं तो जाहिर सी बात है कि आप अपनी ज़िंदगी में कुछ बड़ा करना चाहते हैं और वो सारे स्किल्स सीखना चाहते हैं जिनसे आप अपने सपने पूरे कर सकें। और आपके इन्हीं सपनों को पूरा करने में मदद करता है josh Talks का इंग्लिश स्पीकिंग ऐप, जिसमें हम आपकी मदद करते हैं उन सारे स्किल्स को सीखने में जिनसे आप बाकियों से आगे बढ़ सकते हैं। चाहे इंग्लिश बोलने में कॉन्फिडेंस और फ्लुएंसी की कमी हो या पर्सनालिटी डेवलप करने में परेशानी हो रही है, इस सब के लिए आपको वन स्टॉप सोल्यूशन हम देना चाहते हैं और इसका नाम है josh talks English speaking app. तो इंतजार किस बात का है, आज ही डाउनलोड कीजिए josh talks English speaking app और अपनी सक्सेस की तरफ एक नया कदम बढ़ाइए। Click the link now.